आउजब लेमने शेतान ररजिम, बिसमें लाहिर रह्मान ररहीम, असलाम लाइकूम, मैंने इसना सुल्ताना, पीस्टी स्कॉलर फर्म भाउधिन जिक्रे यूनिवस्टी मल्दान, और लेक्चिरार उफ मत्माटिक्स इन आइस पी, अच्छा, तो ना पीछे तो हमारा, हमार क्या था पीछे, हाँ, अच्छा, जो लास्ट वीक आप लोगों को लेक्च्छर दिया था, न्यूटन लॉज हमने सारे देखे थे, न्यूटन के अंदर छोटी मोटी और मजीद डेफिनिशन पर लिए थी, मोमेंटम, मैंस, और बाखिसाई चीदों भी डेफिनिशन लोग आपने उन सारे लॉज को लिखना है और वो हमें सेंट करना है, तो अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट उस पर, और न्यूटनियन मेकैनिक्स, न्यूटनियन मेकैनिक्स ही डेफिनिशन हम लोगों ने स्टार्ट में फिर्स लेक्सिर में पढ़ ली थी, कि ऐसे, यह क्लासिक न्यूटनियन मेकैनिक्स ही बोलते हैं और यह न्यूटन लॉज पर बेस करती है, तो न्यूटनियन मेकैनिक्स हम लोगों ने देख लिए सारा कुछ और सिंगल पार्टिकल बाकि साइज जोटे मड़ी चीजें भी देख लिए अब बाते हैं अपने अगले कॉंसेप्ट की कि तरह आता है नीूटनियन मेकैनिक्स ही चाल आ गया नीूटनियन मेकैनिक्स हम फुर्दर स्टार्ट करें जा गया है तो क्या कहता है, so far, so far we have been discussing the motion of single particle, वो कहता है, अब तक हम ना single particle की motion discuss कर चुके है, Newton law में हम देख चुके हैं, और उसको हम discuss कर चुके हैं, उसका linear momentum, उसका angular momentum, उसका torque, उसका force, उसकी बाकिसाइज चीज़ और क्या चीज़ थी, angular momentum, linear momentum, और top देख लिए, force देख लिए, और equation of motion देख लिए, second law में, और क्या देखा था, Newton law में, और हाँ, बस ठीक है, इतना सही है, वो कहता है, हम discuss कर चुके हैं, सारा का सारा Newton law को हम लग discuss कर चुके हैं, अब हम आते हैं, we now extend the discussion to include the system of interacting particles, अब हम system of interacting particles को अब हम discuss करने जा रहे before discussing, we assume that, अच्छा, तो अब हो, वो कहता है, हम system of particles जा रहे हैं, और उनकी साही चीज़ें discuss करेंगे, और अब इसके बारे में अब फर्दर वो बता रहे हैं, वो कहता है, before discussing, अब वो system of particles को पार जाने से पहले, याद रखो, पहले आपके पास single particle होता था, single particle में चेंज आप आपने acceleration पड़ा, single particle में आपने, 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 वो बागी, वो circular motion पड़ा, uniform acceleration पड़ा, तो आपने बहुत सारी टाइप, जितनी भी पड़ी है, वो single particle को लिए पड़ी था, अब आपके पास एक से ज़एदा particle जाद दे गए, end particles या ऐसा सो तो infinite particles भी हो सकते हैं, फिल हाल तो हम end particles से हम काम सिलाएंगे, वो discuss करने से पहले, कुछ बाते वो बता रहा है, वो बाते क्या है, system of interacting particles, ये जो हमाई पस क्या है, ये जो हमाई पस system है, interacting, interacting मतले उनने particles खड़े हैं, particles शिराफत से निक खड़ेंगे, एक दूशे पर act कर रहे होंगे, एक बात तो याद रख मैसे हैं, हर बंदे का, मतलब एक particle का मैस M1 होगा, दूसे का M2 होगा, किसी के मैस जएदा होगा, किसी का मैस काम होगा, तो वो इनने बता दिया, assuming that individual मैसे आर कॉंस्टेंट, हर बंदे के मैस क्या रहेंगे, कॉंस्टेंट रहेंगे, मतलब आप लोगों ऐसे नहीं समझना कि के जिसे हम कार्टून में हैं, एक मैस होता है, एक भूत होता है, एक वो चीजें खाता रहता है, बड़ा होता रहता है, ऐस नहीं समझना, आप लोग समझें, अच्छा, एक मैस है, दूसे मैस है, दोनों एक दूसरे की मारते भी रहेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होगा, कि एक जो खाजाएगा वो बड़ अपना साइज बड़ा कर लेगा नहीं ऐसा नहीं होगा जिसका जो मैस है वो कॉंस्टेंट ही रहेगा एक दूसरे को मारते भी रहेंगे और रहर किसी का अपना मैस कॉंस्टेंट रहेगा यह घटेगा नहीं आगे देखें दो लॉज अप मोशन यहां पर वैल्ड होंगे तो यह सारे हमने एज्यूम कर लिए वी शाल फाइंड न्यूटन थर्ड लॉज प्ले आ वेरी इंपर्टेंट रोल पार्ट वें दा मोर दन वन पार्टिकल इज इंवल्ड वो कहता है न्यूटन थर्ड थर्ड लॉज ने बड़ा इंपर्टेंट प्ले किया है इन्होंने बड़ा इंपर्टेंट अपना रोल प्ले किया है for our study of the motion of system of interacting particles अब इसके लिए जो हम study करने जा रहे हैं we can place origin of the coordinate system अब वह हमाय पहस हमें कोडिने आपने देखा है सिंगल पार्टिकल में भी हमें coordinate की जो थी उसकी position को locate करने के लिए अब यहां भी बता रहे हैं वह जो हमारा coordinate का system का origin होगा या तो वह किसी at a fix point या तो किसी fix point पे हम रख देंगे या at a center of mass of the system मतलब यह यह सारे सारे खड़े हैं 10 element आपके सामने खड़े हैं अब हम क्या करेंगे coordinate system किसी एक fix point पर पार्टिकल पे रख देंगे fix point पर रख देंगे या center of mass पर रख देंगे और उसका center of mass हमने देखना वो क्या होगा? यह पॉइंट होगा जो balance point होगा. और जो sorry body को balance में डखावा होगा होता है जो या तो हम enter of mass में रख देंगे, या हम क्या है जो अब हम उतनकी fix point पर रख देंगे balance point प पर रख देंगे या हम रख देंगे fix point पर हें ते एक से जयएदे हमाय पर्टिकल आ गें तो वो हमाहे ले क्या ब न भर करें तो अब हम रोके णकर बेखें को टेएंग करेंगे ड्रीज्ट में करेंगे लि ट्राइज अजु निकल आएगा विलोस्टी एक्सिलरेशन to each of n particle हर किसी का radius vector हम निकाल सकते हैं एक particle है उसको origin से fix कर दो radius vector निकला है अगला particle अगला particle अगला particle अगला particle इस तरह n particles के हम radius vector easily draw कर सकते हैं with particles with reference to the cartesian coordinate system और फिर radius vector उनके radius vector हमें दे दिया है r1, r2 यह हमाई पस respectively selecting some point C और एक C point उसे select किया जिसे हम वो बोल रहा है center of mass बोल रहा है its radius vector with respect to origin यह गलत देखो suppose मेरे पास एक mass है यह एक mass है इसका origin से position vector क्या बन जागा अगर यह mj है तो इसका position vector बन जागा rj अगर मैं एक point ले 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 and ri j ri dash is the radius vector of i-th particle with respect to C अचा वाओ एक और अचा चलो अब देखो गोर से देखो अगर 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 position vector बन रहा है O से तो वो simple R capital R ऐसे बन रहा है अगर position vector बन रहा है C से तो यह दोखो यह इसका C से position vector बन रहा है वो हमाँ पस क्या बन रहा है R suppose यह मेरे खाल से यह i है m i है तो यह अगर इस mi का O के साथ position vector बनेगा तो ri c के साथ position vector बनेगा तो ri dash ठीक है तो अगर O के साथ position vector r अगर c के साथ position vector बनेगा तो उसके पर prime लगा देगा यह इसके पर dash लगा देगे Is the radius vector of i-th particle with respect to C by vector law और vector law जरा गोर से देखो vector law क्या कहता है this plus this is equal to this जर यही बात की हुए है r plus ri prime is equal to ri अब हो कहता है जरा इसे multiply कर दो multiply in both side पे इस equation को multiply कर दो submission of n से इधर भी आया इधर भी आया इधर भी आया इधर भी आया चलो ठीक है यह भी बात समझ आती है अब जर एक और चीज़ देखो इसके पास तो आई नहीं है तो यह पूरा sum हम इसे सारे sum सारे message के sum को हम एक capital mass m से denote करते हैं और यहां पर आ पर आया देगा MR और फिर एक और मज़यी बात देखी नहीं एक यह वली फोर्स बनी में है और एक यह वली फोर्स बनी में है by definition of center of mass center of mass की definition है inertial forces inertial forces क्या होती है R0 inertial for sorry internal inertial inertial forces R0 inertial forces कौनसी है वो यह वली forces है इनर्शियल फोर्सि हमारे क्या हो जाएंगी वह जीरो हो जाएंगी तो यह यह अच्छा यह आगे भी यूज हो गा इसले इस फार्मिले को भी सेही देख लो में इधा मुल्टिप्ला है और उधा जाकर डिवाइड हो गया तो इस इस दा डेडियस वेक्टर विद आर्बी ट्रेडी ओरिजन और यह हमाई पर सिस्ट्रम ऑफ पार्टिकल का रेडियस वेक्टर की डेरिवेशन हमाई पस निकल आई है तो अब चलते हैं अच्छा यह फोर डिस्क्रीट सिस्टम के लिए समिशन आएगा अगर यही सिस्टम हमारा कंटिनियस बन जाए तो उसके लिए समिशन की जगा हमाई पस क्या आजागा इंटिग्रेशन का साइन आजागा तो अब चलते हैं अब जाएगा क्या कहता है, how many types of forces that acts on the constitution of the system constitution होते हैं, वो rules and laws अब वो कहता है, जो rules and laws के मताबिक, कितनी forces in the system पर act कर रही होती है and also write their names वो कहता है, forces acting on the constitution of the system can be divided into two classes, इनकी दो classes हैं पहली external force, एक force जो बाहर से आके act करेगी आपके अंदर के message पर, message पर act करेगी जो bodies हैं जिनके message हैं, M1, M2, इनके बाहर से कोई external force आके act करेगी whose origin lies outside the system, जिसका origin क्या होगा, system से बाहर होगा अच्छा चलो, आगे देखने हैं, internal forces क्या होती हैं, which originate within the system जो के अंदर ही अंदर originate हुए है और पीछे याद रखो जब हमने ये system स्टार्ट करने लगे थे, मैंने आपको पहले बता दिया था कि ये body क्या है, शराफत से नहीं खड़ी, हर कोई अपने mask को लेकर बैठने किया ले अज़िवा है वो एक दूसरी को interact कर रहे था हैं अंदर ही अंदर एक दूसरी को मार रहे हैं और आप लोगों ने पीछे देख देख था, मार नहीं रहे, मतलब ये एक दूसरी को act कर रहे हैं forces लगा रहे हैं, अब act कर रहे है, तो जाही से बात है एक body है उसके पर कोई भी force act करती है, चाहे वो external force हो या कोई भी force अंदर का कोई बंदा उसे आके act करता है, तो उसमें motion तो होगी, तो forces तो अंदर generate हो रही है, इन्हें बोलते है internal forces which originate within the system and describe the interaction among the particles, और यह कैसे हुई है, generate कैसे हुई है, interaction among the particles, particles के दिरम्यान जो अंदर ही अंदर action हो उसकी वैसे यह उस चीज को यह describe करती है, अब आपको इस derivation के लेके जा रहे है, derivation of equation of motion of center of mass, center of mass की equation of motion निकालने जा रहे हैं, हम लोग for system of particles, अब जैसे देखो, इस चीज को बड़े गोर से देखेगा, यह force है, आपको दिखाई दे रहे है, जो यह भी दिखाई दे रहे ह इसको वैं explain कर रहे है, denotes the internal force, यह कह रहा है, यह internal force है, क्यों? उपर external force के उपर तो E लगावा था, छोटा सा E लगावा था, और एक और दी वी वीजन में आपको बताती है, यह internal force है, on jth particle, j particle पे लगाया गया है, due to kth particle, मतलब k नाम का बंदा था, एक particle अंदर पर रहा था system के अंदर, उसने j नाम का particle देखा है, फोरण जाकर उसको एक्ट की है, तो उससे जो एक्ट करने से, जो force जिनरेट हुई है, उस force का नाम क्या रख दिया है, fojk, अब मज़े की बात है, जिस बंदे पर action हुआ है, उसको उसने पहले लगा है, और जो बंदा एक्ट कर रहा जालिम, उसको उसने बाद में रखा है, तो यह चीज़ जरह हो से देखेगा, आगे चलके क्योंके इस पर confusion प्यादा होती है, तो फिर आप लोगों का समझना है, तो दो बार बार आकर पीछे देखेगा, तो इस तो इस तो इस तो इस तो इस जितने भी बाकी जितने, अच अप्री बाका है, जे पर एक बंदे ने ठोई ने लगा होगी, एक से ज़एदा भी बंदे लगा, एक से ज़एदा पार्टिकल्स भी इस पर एक कर सते हैं, तो जितने भी पार्टिकल्स ने एक्ट किया, उनके बारे में बता रहा है, तो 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 बाहर से external force ने भी आके J पर act किया होगा इसी तरह ये जितने भी हैं जो J के बराबर नहीं है जिन जिन ने act किया उन सारों का internal forces और external forces दोनों का sum कर दो तो J की total forces हमारी निकल आएंगी होपफुली आप लोगों को ये चीज़ समझ आगी है आगे चलते हैं and equation of motion of jet particle अब हमने jet particle की equation of motion निकालनी है क्या होगा है इन दोनों का adjectives रहने दी है इतर force की definition आप लोगों पता है क्या होता है यह देखो mass multiply by acceleration acceleration को हम कहते हैं radius vector का derivative with respect to double dash अज़ फिर एंथ पार्टिकल के लिए अगर हमाई परस यह single particle के लिए था अगर हमाई परस एंथ पार्टिकल होंगे तो यहां पर जे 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 आज़ेगा तो यहां पर जे ती था तो यह हमाई पर यह फार्मूला आगे मुश्किलता नहीं है ना equation number one बन गी और जे हमाई परस वो क्या कहते है और अब हमाई परस वो जे के बारे में बता रहे है अच्छा अब आते हैं किस पे आते हैं हमारे ही equation number one बन गी इसके बाद अब हमने देखा M किसको डिनोट कर रहे है mass of J-th particle J-th particle के mass को हमने M-J से डिनोट कर लिए R-J क्या है position vector, radius vector relative to the fixed origin जो आपको fixed origin O है उससे हमारे पास इसका position vector बन रहे है तो R भी introduce करवा दिया M भी introduce करवा दिया अब वो कहते है taking submission लो इसी equation one के submission लो equation one के अगर हम submission ले लेंगे तो ज़रा गोर से देखो यहां पे तो सारों के submission आजाएगा J from one to M और इधर भी J आजाएगा और इधर इधर क्या आएगा इधर क्या था? K one से लेकर N तक जा रहा था यहां पे अब क्या हो रहा है J bhi K bhi one से लेकर N तक जा रहा है और यहां side पे बता दिये J और K बराबर नहीं है जलो ठीक है अब कुछ सोचो ऐसा हो सकता है JAY Particle अपने उपर ही act करे ऐसा हो सता है? नहीं ऐसे तो नहीं हो सकता तो फिर JAY Particle अपने उपर act नहीं करेगा उसका कई ने- ने-कई वो होगा JAY Particle act नहीं करेगा तो ना अच्छा तो यह हमने ले लिए एक्वेशन नमबर टू हमारे पास बन गई अब वह कहता है इंटर्नल फॉर्सिज ओबे न्यूटन लौ अगर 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 वह कहता है न्यूटन थार्ड लौ अबे करती हैं मतलब इन दोनों की जगह चेंज कर दो तो बाहिर हमारे पास क्या हो जाएंगी जिरो हो जाएंगी आप लोग देखो ना जितनी भी टॉटल फॉर्सिस को वो क्या कर रहे हैं सम कर रहे हैं तो अब खुद देखो अगर यह न्यूटन थार्ड लौ अब एकपर अट कर रहे हो अगर ढब जी ओने रियाक्त कर दिया तो बतलब यह विले तो होल कर जाएगा और अब जब आप action और reaction सारी forces को sum कर रहे हो तो इन में positive, negative सारे add हो कर answer क्या आ जाएगा? internal forces तो हमाई पर यहांपर क्या हो जाएगी? zero हो जाएगी यह वाली चीज तो हमाई जीरो हो गई तो हमाई पर बाकि क्या बचा है? यह वली force बच गई, यह वली force बच गई, तो यह हमाई पास बच गई, यह total forces पे, total external forces पे अगर sum आ गई है, तो इसका मतलब है, सारी forces को sum करेंगे, तो यह सिंगल force बनेगी, तो यहाँ पर कॉर्णी चेक्स के बारे में explain भी कर रहा है, further, वो कहता है, यह results from all external forces acting on the whole system, यह वो forces पूरे system पर act कर रही है, तो हमने इसे इस तरह से लिख लिख लिए, और पिछे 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 आप लोगों ने अभी radius vector की derivation की थी, MR जो था वो इसके बराबर था, यह MR पिछे अभी radius vector की derivation की थी, तो MR जो है वो इसके बराबर था, अगर आप इदर आर के double derivative लगा दे तो अब इसे जरा गोर से तो देखो, क्या single particle के लिए आप लिए यह formula ने निकाला था, force is equal to mass multiplied by acceleration, देखो वही चीज निकला लिए for system of particles के लिए, तो अब इसे result को भी पढ़ लेते हैं, this shows that center of mass of the system moves as if it were as a single particle of mass m, वो कहता है, यह system of mass तो ऐसे move कर रहा है, जैसे कोई single particle move कर रहा ह और उसका mass भी, उसका mass भी इस ते बता दिया है, कि उसका mass भी हमाई पर हमाई पर सिंकल पार्टिकल में mass small m होता था, यहां पर total mass, सारे system, सारे particles का mass add कर दो, तो फिर उस तरहां से ऐसे लग रहा है, कि वो सारे मिल कर चल रहा है, फिर इसके बाद भी है, equal to the total mass of the system, acted upon by the total external force और यह सारे चल कैसे रहा है, कि बहर से जो total external force आ रही है, वो इनको चला रही है, इस system को चला रही है, और यह वैसे ही move कर रहा है, इनकी motion में वैसे ही हो रही है, जैसे ही आप पीछे वो पर रहे थे, पीछे क्या हो रहे थे हम, हाँ, पीछे single particle के लिए पर के आया थे, यह इसी से related एक चोटा सा रिमार्क है, वो कहता है, show that, center of mass moves with constant velocity when the external force this is zero, अगर external force zero है, खुच ज़रा देखो, external force हो गई zero, तो हमने इदर put किया, zero यह शकल आजेगी, अब आप ज़रा integration both side पर तो ले, integration both side पर तो लो, mass तर divide हो हो रहा है, इदर multiply हो तो जाकर divide हो ज़रा, आप integration both side तो velocity is equal to constant आगे, तो velocity उसने सही बोला है, velocity क्या कर रहा है, center of mass moves a constant velocity, constant, और यहां पर पीछे भी यही बात ही थी थी न, अचा, अगर हमारी external force zero हो जाए, मतला बाहर से कोई force act ही नहीं करती, उसने क्या बोला था, उपर रिमार्क में बोला था, बाहर से external force आ रही है, आपके system of particles को move कर रही है, तो और यह ऐसे ही move कर रहे है, जैसे single particle move कर रहा था, तो फिर अगर बाहर से external force आती नहीं है, तो फिर बोला कहता है, वह constant velocity के साथ, अपने move करते रहेगा, तब system का क्या होगा, system of particle का क्या होगा, तो वह उसे बता दिया, वह constant velocity के साथ, तो इतनी tension ना लो, वह न परOTH पाहरा है है जो है इनर्जी इंड़ी ही रहते है वह इसमें भूतार है सब्सक्राइबभी करक्षेशन लॉट लॉट ऑर नंई हरे पार्टिकल लिए वहारे स्वें बार्ट्रेज्ट, दोarmallye, the diffuse techniques, energie, the subscribed, the subject of the state. आपने मिलोसटी देख लिए और किया सैथै क्या देख लिया डीया करेश वि किया मुमेंचम है ओर हम थी नहीं ज़िए मुमंटम यह क्या मिलगी है यह और लिनेर मेमेंटम को हम लिख सकते हैं मैस मुल्टिप्लाइब विलाउस्टी को हम लिख सकते हैं इस शेकल में और अब यह वही आर कर डेरिवेटिव इस देंप टाइम पीछे ले लिए अगर अगर कॉंस्टेंट है तो एम अंदर आजेगा यह यह वाली शेकल पीछे अब ज़रा गोर से तो देखो पीछे आप लोगा ने निकारा था यह शकल बंदी थी समिशन मैस और आर एम आर के बराबर थी अब इसका जब आजएगा इसका डेरिवेटिव लेंगे तो हमाँ पस यह आजएगा और यह देखो वही फार्मुला नहीं बंगिया जो सिंगल सिंगल पार्टिकल के लिए क्या फार्मुला था सिंगल पार्टिकल के लिए क्या फार्मुला हमाई पस था सिंगल पार्टिकल के लिए था मैस मल्टिप्लाइबाइब विलॉस्टी यहां पे भी हमाई पस क्या है मैस मल्टिप्लाइब विलॉस्टी यह फार्मुला आ रहे जैसे सिंगल पार्टिकल का था बस फर्क ही है वहां पे स्मॉलन था अकेलिये सिंगल पार्टिकल का मैश था अब यहां पर सौरों का मैस एड़ करके बिल्कुल वही हो गया जैसे आपका वो था जैसे सिंगल पार्टिकल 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 प पर इंटरेक्ट कर रहे हैं इसका मतलब है मोशन हो रही है पुजिशन वेक्टर में चेंजिंग आ रही है तो पका 100% मिलोस्टी आएगा तो वो फिर यही बात कर रहे हैं कि अगर सिफ आपको मिलोस्टी का पता चल जाए तो यह काफी होता है अगर में इसका डिफ्रेंटियेट करें डेरिवेटिव ले अच्छा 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 आप खुद देखो अगर में इसका डेरिवेटिव लोगे इसका क्या होगा तो जी इसका इसका नेगार में इसचान देखे हैं तो प्यज्नों बडिफ्रेंट्टी साथ लोगे करोगे बतीश को में इस तो यही वो बडिख दिखारे जाए अगर आए कर तो वाओ- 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 this shows that the total momentum P of the system of particles is change only as the result of the external force इसले अज़ीए वही बात that external force, it will act, then will be change in the total momentum इसकी बीडरोफ नहीं आगी है नहीं कर फॉर्स अगर हमाई पर external force, हमारा हमार लोमेंटम तो उसको कंसर्वेशन ऩी ऑगई तो def Eis अगर आप इैगरेशन बोगा तो रिंट वह आप ακर prohibited को नाया है वाई हे Honestly को फ़े खेगा हाई एक्सटरनल अग्ली डेरिवेशन आपने पिछे लीनेर मोमेंटम देखा था अब आप डेरिवेशन हम दिखा रहे हैं एंगलर मोमेंटम की डेरिवेशन यह असान है मुश्किल यह बस आखी है इस इतित इंचनालर बस फितम होने बाद है अब आपको पता है लीनेर मोमेंटम का विध रिस्पैक्ट अब इसक अब इसकपह रहा है अब इसको इस जदेने हमकेश एक पस्ते झाल परतीकल का हमों लगादेंगे sum तो यह हमाँ पस total angular momentum बन जाएगा और इधर भी sum आएगा और इस पर को हम लिख सब्सक्राइब मैस मुल्टिप्लाइबार अगर अब मज़े की बात मज़े की बात अब इधर आऊ हो यह कहता है हमें पता है यह जे क्या है vector angular momentum this plus this इन दोनों को plus करेंगे तो यह हमाँ पस बन जाएगा और मज़े की बात derivative लेंगे तो derivative आजाएगा एक और मज़े की बात तो वो क्या कर रहा है हाँ यहां आर जे की value यहां लगाई और अभी इसको as it is रहे दिया अब दो जने एड हो रहे है ब्रेकिट खुलेगी यह आर तो दो जोमे की number ij की value यहां पुट करेंगे इदर फुक करेंगे और इदर फुक करेंग के यहाँ ब्रेकिट ब्रेकित थुकुले मुटाकर टीयोंगे तो जड़ेगा इसके पस ब्याजेगे एक इसके स stiffed ब्याओ प्लस सुख का जाएगा यह दो खुल दिया safe फिर आगे क्या हो रहा है आगे यह भून रा चाहाँ अब फृर्दर खूल दिया कुर्ली ब्रैकेट भी हटा दी यह स्वान है कर एक हमारे भी नऐ था इसेंटर of math सेंटर की माइस की माइस के national c सेंटर of math मैस की में मैस का है ? आठ ढलतhan यह समेशन मैं में अंदर दो, आंपको यह समेशन नहीं है फिर आप ने पीछे देखाता सेंटर of math की मैस deshalb स्वारस्चा मैंपस क्या थी जीरो तो यह वाली टरम आपकी जीरो हो रही है अच्छा अब इदर आके देखते हैं इदर और यह आर के पास तो नीच जाएगा इसा मंदर अगर जाए तो सब्सक्राइब यह आएक सेंटर अच्छाइब रहे हैं जाएब ऑन सब्सक्राइब रहे तो आगे लगया आगे वह जीरो प्रूफ कर रहे हैं न आगे एक। प्रूफ कर रहा है वही समिशन अलग लग दिया इसको डेरिवेटिव आप पीछे हटा दो और यह बन गया वही यह हमाई पर से नर्शिल फोर्स बन गया यह हमाई पर जीरो तो दोर तरम्स हो हमारे इजिली जीरो होगी है एक यह वली और एक यह वली बाकी अब यह बच है फिनजा बाका इसे है और स्किर्ष आइ यह लगर आज़ो आज़ो हगी यह जा दिजेगा यह मेने गलत दिखा वे तो ना तो बस अब इसको देखो यह भी हमाई पस किसकी डेफिनिशन बन रही है यह हमाई पस system of mass angular momentum बन रहा है और यह internal forces का angular momentum बन रहा है तो यह हमाई पास total angular momentum क्या है center of mass angular momentum और अंदर जो forces हैं उनका angular momentum तो अब गर इसको पढ़ लेते हैं यह हमें क्या किया रहा है वह किता है this is a vector sum vector sum of angular angular momentum of system of particle about a fixed point origin मतलब इसकी तरीफ की है कि इसका नाम क्या है angular momentum of a system of particle about a fixed point O is equal to the to that of a single particle whose mass is entire mass M वो कहता है और यह single particle की बराबर है जिसका mass क्या है पूरा का पूरा system of particle का M is located at and moving with the center of mass और यह center of mass की तरह मूँ कर रहा है और इसे denote कैसे कर रहा है lc से plus angular momentum of the particle particle of the system about center of mass तो यह हमारे पास थी सारी इसकी definitions और यह अब हमारा newtonian mechanics का topic में हमारे complete हुआ और इनकी assignment हम आपो क्या दें चलो यह जितनी भी derivation है नहीं को करके अपने हाथों से करके नीट नीट करके में यह center कीजिएगा तो तब तक के लिए अपने बहुत ज़दा ख्यार रखेगा अपनी दुआ में याद रखेगा तब तक के लिए Allah आफिस